Hello friends, welcome back to English Study Platform. Last video में हम पढ़ चुके हैं आर्टिकल को, उसकी डेफिनेशन और उसके काइंड्स के बारे में। सबसे पहला काइंड्स आया था इंडेफिनिट, जिसको हम उसका डेफिनेशन और साथ में उसका यूज पढ़ चुके हैं। हमें उम्मीद है कि आप इंडेफिनिट आर्टिकल को भली भांति समझ चुके होंगे। और आज हम इस वीडियो में पढ़ने जा रहे हैं आर्टिकल के दूसरे प्रकार डेफिनिट आर्टिकल को, जो कि द होता है। एक बार फिर से हम आर्टिकल की डेफिनेशन को फिर से रिवाइज कर लेते हैं। आर्टिकल जो होता है वो नाउन को मॉडिफाई करने के लिए काम आता है। आर्टिकल एडजेक्टिव होता है और आर्टिकल को हम डिटरमाइनर भी कहते हैं, क्योंकि ये किसी नाउन को स्पेशल सिग्निफिकेंस करता है या फिर उसको स्पेशलाइज बनाता है। आज इस वीडियो में दूसरा पार्ट पढ़ेंगे डेफिनेट आर्टिकल को। एक बार फिर से हम डेफिनेट आर्टिकल की डेफिनेशन फिर से देख लेते हैं। डेफिनेट आर्टिकल जो है इंग्लिश में एकमात्र अकेला होता है जो कि द होता है। और ये जो आर्टिकल होता है, मीन्स की जो द होता है वो ए नाउन के पहले यूज़ किया जाता है उसको इंडिकेट करने के लिए, जिसके पह-, जिसके बारे में रीडर को ऑलरेडी उसके बारे में या पहले से ही वो उसके बारे में परिचित होता है। जैसे एग्जांपल देख लेते हैं। There was a king, the king was cruel. अब यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले एग्जाम्पल को। एक किंग आया है यहाँ पर, उसके पहले हमने ए लगाया है। दूसरी बार जब किंग आया तो उसके पहले हमने द की यूज़ किया है। जो एग्जाम्पल है वो कह रहा है कि एक राजा था, दूसरी बात है जो राजा है वो क्रूएल था, निर्दयी था। अब एक में हमने वहाँ पर ए लगाया है, मीन्स कि इंडेफिनिट आर्टिकल को लगाया है। बात कर लेते हैं उस पर हमने एक किंग के पहले ए लगाया, मीन्स कि इंडेफिनिट आर्टिकल, दूसरे किंग के पहले हमने द यूज़ किया है। अब दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस देख लेते हैं। जब बात की गई थी कि एक राजा था, अब यह हम कह नहीं सकते कि राजा जो था वो था या नहीं था, बस खाली तो मुझे इस बारे में जानकारी मिली थोड़ी सी कि राजा था। लेकिन अब राजा के ना तो कोई हमें गुण मालूम है, मीन्स कि ना उसकी क्वालिटी मालूम है, ना उसकी प्रजा के बारे में मालूम है, हमें कुछ भी नहीं मालूम उसके बारे में। मीन्स कि राजा को यहाँ पर आइडेंटिफाई नहीं किया जा सकता, न तो उसकी क्वालिटी के आधार पे, न उसके रंग रूप के आधार पे, हम नहीं बता सकते कि राजा कैसा था। लेकिन जब इसी सेंटेंस में जब दोबारा बताया गया है कि जो राजा था वो क्रूएल था, वो निर्दयी था, मीन्स कि हम उसी राजा के बारे में बात करने जा रहे हैं जो राजा क्रूएल है। मीन्स कि उसके बारे में हम ऑलरेडी जान चुके हैं कि एक टाइम की बात है, एक राजा था। अब उसी राजा के बारे में जब बताया गया कि राजा जो था क्रूएल था, तो इसीलिए हम आर्टिकल द का यूज किंग के पहले किए हैं। राइट now नेक्स्ट एग्जाम्पल है the Taj Mahal was built by Shah Jahan. Article का जब हम यूज़ पढ़ेंगे तो उसमें एक आपको रूल मिलेगा कि जो हिस्टोरिकल बिल्डिंग होती हैं उसके पहले हम द का यूज़ करते हैं। अब हम देखते हैं इसका यूज़ को। सबसे पहला रूल देखते हैं, the is use to indicate a particular person thing in the case of common noun. The का प्रयोग जो होता है वो पार्टिकुलर पर्सन या थिंग को इंडिकेट करने के लिए किया जाता है जब वो कॉमन नाउन के रूप में होता है। Proper noun generally do not taken an article. Last time में भी आप वीडियो में पढ़ चुके हैं इंडेफिनिट आर्टिकल के तहत में कि प्रॉपर नाउन जो होता है वो अपने साथ आर्टिकल नहीं लेता, लेकिन जब पार्टिकुलर नाउन को हम कॉमन नाउन के रूप में बना लेते हैं तो उसके साथ हम वहाँ पर आर्टिकल का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर भी यूज़ किया जाएगा। अब हम इसको देख लेते हैं जब ये किसी पर्सन या थिंग को स्पेशल बना रहा है और साथ में जो उसका केस होगा वो कॉमन नाउन के रूप में होगा, तब वहाँ पर हम आर्टिकल the का यूज़ करते हैं। जैसे द मैन इज़ रनिंग, एक तरीके से यहाँ पर इंडिकेशन कर रहा है कि जो आदमी है वो दौड़ रहा है, मीन्स कि जो बताने वाला है वो सामने आदमी जो दौड़ रहा है उसको वो देख रहा है और बगल वाले स्पीक, आ, ऑब्जेक्ट से या कोई भी व्यक्ति उसके बगल में खड़ा है तो उसको इंडिकेट करके वो बता रहा है कि आदमी जो है वो दौड़ रहा है, उस आदमी को इंडिकेट कर रहा है, इसलिए आदमी को यहाँ पर पार्टिकुलराइज किया जा रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है I saw the boy stealing. यहाँ पर भी बॉय के पहले द का यूज किया गया है, मीन्स कि मैंने एक लड़के को या लड़के को चुराते हुए देखा, मीन्स कि कोई लड़का था वो चोरी कर रहा था। अब कोई की बात आती है तो अब कोई होता तो वहाँ पर इंडिपेंडेंट माना जाता, लेकिन यहाँ पर जो बॉय है उसको रंगे हाथ पकड़े गया है, उसको देखा गया है, इसलिए उसको यहाँ पर पार्टिकुलराइज कर दिया गया। और जब पार्टिकुलराइज कर दिया जा रहा है तो उसके साथ हम द का यूज करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल एक और है इसमें, where is the pen I gave you last year. अब देखिए पेन कॉमन नाउन है और इसके पहले आर्टिकल द के यूज किया जा रहा है। अब इसमें जो, आ, स्पीकर है वो ऑब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछ रहा है कि वो पेन कहाँ है जिसको मैंने तुम्हें लास्ट ईयर में दिया था। मीन्स कि वो पेन जिस पेन के बारे में वो पूछ रहा है उसको वह लास्ट ईयर में उसको दे चुका है। जब उसको दे चुका है तो इसका मतलब कि स्पीकर जो है और जो सामने वाला लिसनर है वो दोनों एक दूसरे जो जितने भी वो दोनों लोग हैं वो उस पेन से परिचित हैं और उसी पेन की आज मांग की जा रही है या उसके बारे में पूछा जा रहा है कि वो पेन कहाँ पर है, इसलिए यहाँ पर हम आर्टिकल द का यूज करते हैं।
नेक्स्ट एग्जाम्पल है, I gave him a ball but he lost the ball. अब देखते हैं यहाँ पर बॉल बॉल दो जगह आया है और दोनों के साथ आर्टिकल इंडेफिनिट आया है, एक के साथ और एक के साथ आर्टिकल डेफिनेट आया है। अब इसमें देख लेते हैं, अब ये क्वेश्चन बनेगा, आप पूछोगे कि बाल के पहले एक बार आपने ए लगा लिया है और दूसरी बार द लगा लिया, ऐसा क्यों किया है। अब देखते हैं इसमें अंतर देखते हैं। सबसे पहले आधे सेंटेंस को हम देखते हैं। I gave him a ball, हमने उसको या मैंने उसको एक गेंद दिया। अब गेंद दिया, ये कह, ये कह नहीं सकते कि हमने उसको गेंद दिया है, लेकिन गेंद का जो रंग है, रूप है, गोल है, ये कैसी है, चिपटी हुई है, कटी फटी गेंद है, उसके बारे में हमें कोई आइडिया नहीं है। बस इतना हमको जानकारी मिली है कि हमने उसको गेंद दिया है। तो यहाँ पर वो अनिश्चित हुआ और अनिश्चित होने की वजह से उसके साथ आर्टिकल ए का यूज़ किया गया है, मीन्स कि इंडेफिनिट आर्टिकल का यूज किया गया है। लेकिन जब उसी बाल के बारे में फिर दोबारा बता रहा है कि जो बॉल है, जो बॉल उसको दी गई थी, वो बॉल जो है वो खो चुकी है, मीन्स गायब हो गई है। मीन्स कि इसका मतलब जो बॉल है उसके बारे में स्पीकर और लिसनर जो है, या जिसके हाथ में बॉल थमाई गई थी, जिसको दी गई थी, उसको बॉल का रंग रूप जो है, उसका हुलिया जो है, उसको मालूम है। इसलिए यहाँ पर हम आर्टिकल the का यूज करेंगे। नेक्स्ट देखते हैं rule number two, sometimes the is use to generalise a group या होल क्लास। कभी-कभी द का प्रयोग मीन्स कि डेफिनेट आर्टिकल का प्रयोग किसी ग्रुप या एक श्रेणी को, वर्ग को जनरलाइज करने के लिए किया जाता है, मीन्स उसके बारे में बताने के लिए किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं हम यहाँ पे, the dog is a faithful animal. Dog की बात की जा रही, इसकी कुत्ता जो होता है फेथफुल एनिमल होता है, एक वफादार जानवर होता है। तो कुत्ता की बात की जाए तो कुत्ता का मतलब ये नहीं है कि जो गली में आवारा घूमने वाले कुत्ते हैं वो फेथफुल होते हैं, या फिर घर में रहने वाले जो कुत्ते हैं जिनको पाल के रखा जाता है वो फेथफुल होते हैं, या फिर जो भी जर्मन शेफर्ड होते हैं या फिर हाउंड्स वाले से डॉग होते हैं वो फेथफुल होते हैं। ऐसा नहीं है, जितने भी डॉग होते हैं वो सबके सब फेथफुल होते हैं। मीन्स कि उसके स्पेसीज को बता रहा है, उसके एक होल क्लास को बता रहा है, उसकी श्रेणी को बता रहा है। ऐसा नहीं है कि जितने भी कुत्ते, मान लीजिए सौ कुत्ते हैं तो उसमें सिर्फ एक ही वफादार होगा, ऐसा नहीं है। इसलिए यहाँ पर उसके पूरे वर्ग को बता रहा है, क्योंकि डॉग की जो अगर देखा जाए विशेषता से तरह से देखा जाता है तो कुत्ते को हम वफादार जानवर मानते हैं। तो ऐसा नहीं है कि कुत्ता एक ही वफादार होगा, बाकी दुनिया में जितने भी कुत्ते हैं वो वफादार नहीं होंगे, ऐसा हो नहीं सकता। इसलिए डॉग के पहले द का प्रयोग किया गया है।
नेक्स्ट देख सकते हैं, the English are industrious. English, एक तो आपको रूल बताया गया है कि किसी प्रॉपर नाउन के पहले द का, किसी भी आर्टिकल का यूज नहीं किया जाता, एक तो आपको मालूम है। दूसरा, अब वो कहने के बावजूद भी यहाँ प्रॉपर नाउन मीन्स कि इंग्लिश के पहले हमने द का यूज कर लिया है। अब इंग्लिश जो है जब इसके साथ कोई आर्टिकल आ गया है तो अब ये इंग्लिश भाषा ना रह करके उस देश के निवासी के रूप में परिवर्तित हो गई, मीन्स कि वहाँ के लोग के बारे में वो परिवर्तित हो गई। मीन्स कि द इंग्लिश का अर्थ होता है पीपल ऑफ इंग्लैंड, मीन्स कि इंग्लैंड के लोग। कभी-कभी हम लोग कहते हैं ना इंग्लिश मैन, अंग्रेज लोग। तो यहाँ पर इंग्लिश के पहले द का यूज जो आया है वो संपूर्ण इंग्लैंड के वासियों को दिखा रहा है, मीन्स कि एक पूरे ग्रुप को, मीन्स कि जितने भी अंग्रेज होते हैं, इसका अर्थ हुआ जितने भी अंग्रेज हैं वो इंडस्ट्रियस होते हैं। नेक्स्ट है द ऑनेस्ट आर रेस्पेक्टेड। अब यहाँ पर ऑनेस्ट के पहले द आया है। अब एक आपको रूल बताया गया था कि जो ऑनेस्ट वर्ड होता है, मीन्स कि जिसमें एच जो होता है साइलेंट होता है, ऑनेस्ट बोलते हैं, और ऑनेस्ट के पहले मीन्स कि हम आर्टिकल एन का यूज करते हैं, राइट ना। रीजन क्या होता है एन का यूज करने का? क्योंकि वहाँ पर ऑनेस्ट में एच जो होता है वो साइलेंट होता है, इसलिए उसका जो साउंड आता है वो अ से आता है, और आ जो होता है हिंदी वर्णमाला के अनुसार स्वर होता है, इसलिए उसके साथ एन का यूज किया जाता है। लेकिन अब ये क्वेश्चन पूछते होगे आप कि यहाँ पर इसके साथ द का यूज क्यों किया गया है। तब अगर हम अब इसको देखते हैं तो ऑनेस्ट जो है यहाँ पर सेंटेंस का जो अर्थ कह रहा है कि जो ऑनेस्ट लोग होते हैं, मीन्स कि जो ईमानदार लोग होते हैं वो रिस्पेक्टेड होते हैं, मीन्स कि उनका सम्मान किया जाना चाहिए। अब ऐसा तो है नहीं कि जो ईमानदार, मान लीजिए सौ लोग ईमानदार हैं तो उसमें सिर्फ एक का सम्मान किया जाए, सम्मानित तो सभी के सभी हुए, इसलिए इसके पूरे ग्रुप को दिखा रहा है, पूरे वर्ग को दिखा रहा है, इसलिए ऑनेस्ट के पहले द का यूज किया गया है। इस तरीके से अगला भी एग्जाम्पल है, इसको आप समझिएगा स्वयं से। नेक्स्ट देखते हैं rule number three, to particularize a noun count noun the is required before it. Noun countable noun को पार्टिकुलराइज करने के लिए द का यूज किया जाता है। एग्जाम्पल देखते हैं, the water of the Arctic Ocean is freezing.
वाटर नॉन काउंटेबल नाउन है, मीन्स कि अनकाउंटेबल है, इसको काउंट नहीं किया जा सकता, पानी को हम गिन नहीं सकते हैं। और अब जब इसको पर्टिकुलराइज किया जा रहा है, इसको विशेष बनाया जा रहा है, विशेष कैसे बनाया जा रहा है कि जो आर्कटिक ओशियन है, आर्कटिक ओशियन जो है, महासागर जो है, उसका जो पानी है, अब जो मतलब यहाँ पर उसको विशेष बना दिया गया, जो उसका पानी है वो जम रहा है, तो यहाँ पर आर्कटिक ओशियन के पानी को, उसके वाटर को यहाँ पर पर्टिकुलराइज कर दिया गया है, इसको विशेष बना दिया गया है, इसलिए इसके पहले हम आर्टिकल द का यूज करते हैं। इस तरीके से दूसरा भी एग्जाम्पल है, please return the money I lent you last year, means कि मुझे वो धन वापस कर दो जिसको मैंने तुम्हें लास्ट ईयर में दिया था। मीन्स कि वो वही धन मांग रहा। मीन्स कि अगर बात की जाए कि लास्ट ईयर में उसको उसने पाँच रुपये दिए थे, बात की जाए कि लास्ट ईयर में उसने उसको पाँच रुपये दिए थे, तो वो वही पाँच रुपये मांग रहा है, है कि मुझे वही धन मुझे वापस कर दो। मीन्स कि यहाँ पर भी उसी धन को, मीन्स कि इस मनी को पार्टिकुलराइज कर दिया गया है, इसलिए यहाँ पर मनी के पहले द का यूज किया गया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, rule number four, the is mandatory before a thing which is only one of a kind in the universe. Universe मतलब ब्रह्मांड। इसकी ब्रह्मांड में कोई भी ऐसी चीज़ जो इकलौती है, एकमात्र है, तो उसके पहले हम आर्टिकल द का यूज मैंडेटरी करते हैं, बिल्कुल अनिवार्य रूप से करते हैं। यहाँ ये नहीं कह सकते कि उसके साथ किया जाता है, बिल्कुल अनिवार्य रूप के से किया जाता है जब यूनिवर्स की कोई भी चीज़ इकलौती हो। जैसे कि एग्जाम्पल देखते हैं, the moon is shining tonight, चंद्रमा जो है आज की रात वो शाइनिंग कर रहा है, चमक रहा है। अब बात की जाए ब्रह्मांड में चंद्रमा की, मून की, तो मून इकलौता है, तो इसीलिए इसके पहले हम आर्टिकल द का यूज किए हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल एक साथ देख लेते हैं, the earth is moving around the sun. अब यहाँ पर दो दो आर्टिकल आए हैं, सन भी आया है और अर्थ आया है, और दोनों के साथ में आर्टिकल द का यूज किया गया है। सन जो है यूनिवर्स में एकमात्र है, इकलौता सन है। बात की जाए अर्थ की, पृथ्वी की, तो पृथ्वी भी पूरे ब्रह्मांड में इकलौती है। यहाँ पर इसलिए इसके साथ द का यूज किया जाना मैंडेटरी है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है ज्योग्राफिकल प्लेसेस के बारे में बात कर रहा है यहाँ पर रूल नंबर फाइव जो है, using the with geographical Nouns generally depends on the size and plurality of the things those nouns refer to. Means कि नाउन को जो रेफर करते हैं उनकी साइज के अनुसार जो होता है वो जोग्राफिकल प्लेसेस जो नाउन होते हैं उसके साथ Article the का यूज किया जाता है। और साथ में the is generally used everywhere except some cases, so it is better to know those exception first. We जो द है जोग्राफिकल प्लेस, एक तो आपको रूल बता दिया कि जोग्राफिकल प्लेस जो है मीन्स की जो भौगोलिक प्लेस हैं उसके पहले हम Article the का यूज़ करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे केस हैं जहाँ पर Article the का यूज नहीं किया जाता है। उन केसेस को हम पहले देख लेते हैं, इसी को हम कभी-कभी अपवाद के रूप में कह देते हैं। जैसे कि लोग माना कि लिख दिया गया है it is better to know those exceptions first, means कि सबसे पहले हम वो एक्सेप्शन जो है वो जो अपवाद है उसको हम देख लेते हैं। भाई मेरे अंग्रेजी में कोई भी अपवाद नहीं होता है। मीन्स कि अगर बात की जाए मैं लेफ्ट हैंडर हूँ, मैं बाएँ हाथ से लिखता हूँ तो मैं अपवाद नहीं हूँ, ये मेरे नियम हैं, मेरे कायदे हैं, मेरे कानून हैं। अब इसी को चाहे आप अपवाद मानो या फिर मेरे नियम मानो, आप राइट हैंड से लिखते हो तो आपका नियम नियम है और मेरा नियम जो है वो अपवाद बन जाता है। हम्म? हम जी को कुछ इस तरीके से लिख दें और आप जी को ऐसे लिख दो तो ये अपवाद नहीं हुआ, बस ये मेरा लिखने का तरीका हुआ। तो इसलिए मैं यही कह रहा हूँ कि कोई भी वर्ड जो होता है, कोई भी चीज़ होता है, वो अपवाद नहीं होता है, बस उसको हम अपवाद की श्रेणी में दे देते हैं। बस सिंपल सा आप समझिए कि वो उसका नियम है, वो अपने अनुसार उसको कर रहा है, तो उसी को लोग अपवाद कह देते हैं। तब देख लेते हैं, सबसे पहले एक्सेप्शन ही कह लिया जाए यहाँ पर कि उसके पहले Article the का यूज नहीं किया जाता है। द जो है इसका Article जो है मस्ट not proceed, उसके पहले the Article जो है नहीं आएगा। सबसे पहले देखते हैं पॉइंट नंबर वन पे, नेम ऑफ कॉन्टिनेंट्स। जो कॉन्टिनेंट्स हैं, जो महाद्वीप हैं, उसके पहले हम Article the का यूज नहीं करते हैं। अगर जैसे कहीं पर लिखा मिल जाए द एशिया या ए एशिया या एन एशिया, मीन्स कि कोई भी Article उसके साथ यूज किया गया है तो वो उसके साथ Article नहीं आएगा। मीन्स कि जितने भी कॉन्टिनेंट हैं टोटल मिलाकर के पूरे विश्व में सात कॉन्टिनेंट हैं, सात महाद्वीप हैं, और इसके साथ हम Article का यूज नहीं करते हैं। मीन्स कि Asia, Europe, Australia, Africa, South America, North America and Antarctica, ये सब कॉन्टिनेंट हैं और इनके पहले हम Article the का यूज नहीं करते हैं। नेक्स्ट है नेम ऑफ कंट्रीज। जो देश हैं, मीन्स कि देश के नाम के पहले भी हम Article का यूज नहीं करते हैं। तो कोई भी कंट्री उठा लेते हैं, अपना ही कंट्री उठा लेते हैं। सबसे पहले इंडिया, हम इंडिया को द इंडिया नहीं लिखेंगे या ए इंडिया नहीं लिखेंगे, एन इंडिया नहीं लिखेंगे।
क्यों? ये नियम है कि हम कंट्रीज़ के नाम के पहले आर्टिकल का यूज़ नहीं करते, पर हाँ एक शर्त पे, जब ऑस्ट्रेलिया या इंडिया है, जैसे प्रॉपर नाउन है इंडिया, आपको ये भी बताया गया कि प्रॉपर नाउन के पहले हम द का यूज़ नहीं करते। अब जैसे प्रॉपर नाउन से हम प्रॉपर एडजेक्टिव बना लेते हैं तो उसके पहले हम आर्टिकल का यूज़ करते हैं। मीन्स कि जैसे मैं कहूँ कि मैं एक भारतीय हूँ, I am an Indian, तो यहाँ पर इंडिया नहीं है, वो एडजेक्टिव बन चुका है, तो इसलिए यहाँ इसके साथ आर्टिकल एन का यूज किया गया है। नेक्स्ट है नेम ऑफ स्टेट्स, जैसे देश हैं वैसे स्टेट की बात कर ली जाए तो स्टेट के नाम के पहले भी हम आर्टिकल का यूज नहीं करते, न तो सिटीज़ के साथ और न ही टाउन्स के साथ आर्टिकल का यूज नहीं किया जाता है। जैसे अपना स्टेट देख लेते हैं, दिल्ली। दिल्ली के पहले हम द, द दिल्ली नहीं लिखेंगे। <clears throat> उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के पहले भी हम द नहीं लगाते हैं। वैसे और भी देख लिया जाए स्टेट अदर के हम कंट्रीज़ के देख लेते हैं, Los Angeles, Alaska, Sydney, London, ये सब के सब जो हैं वो स्टेट हैं और स्टेट के पहले या सिटीज़ हैं या टाउन्स हैं, इनके पहले हम द का यूज़ नहीं करते हैं। नेक्स्ट रूल देखते हैं, नेम ऑफ स्ट्रीट्स, जो गली होती हैं, गलियों के नाम के पहले हम द का यूज़ नहीं करते हैं। जैसे कोई गली है आपके मोहल्ले में, आसपास में जो आपका मोहल्ला है उसकी गली का नाम जो है जॉर्ज स्ट्रीट है, ये गली है, इस गली के पहले हम द का यूज़ नहीं करेंगे। मीन्स कि अब ध्यान रखिएगा, कोई भी गली हो उसके पहले हम द का यूज़ नहीं करेंगे। नेक्स्ट है names of singular lakes and bays. Singular lakes, झील और बेस मीन्स खाड़ियों के नाम, झील और खाड़ियों के नाम के पहले हम the article the का यूज नहीं करते हैं। कोई भी ले लेते हैं, lake Carey, lake Eyre, lake Hillier, Shark Bay, ये सब जो हैं लेक और बेस के नाम हैं, मीन्स की झील और खाड़ियों के नाम हैं, इसके पहले आर्टिकल द का यूज नहीं किया गया है। नेक्स्ट है name of single mountains. Mountains के नाम के पहले भी हम आर्टिकल द का यूज नहीं करते हैं। जैसे माउंट एवरेस्ट, मालूम है आपको विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत माउंट एवरेस्ट, इसके पहले द का यूज नहीं किया गया है। मीन्स इस तरीके से जितने भी होंगे उसके पहले हम आर्टिकल द का यूज नहीं करेंगे। नेक्स्ट है name of single islands. Island के पहले भी हम द का यूज नहीं करते हैं। नेक्स्ट है नेम ऑफ लैंग्वेजेस। लैंग्वेजेस के पहले भी हम आर्टिकल का यूज नहीं करते हैं।
अभी जस्ट एक एग्जांपल आप पढ़ चुके हैं, लास्ट टाइम में था एग्जांपल में द इंग्लिश। आपको बताया है कि जो लैंग्वेज होती है उसके पहले हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन तभी इंग्लिश के वर्ड के पहले द आया था और द का मतलब हो गया कि वो पूरे समूह को दिखाएगा, उस देश का निवासी बन जाता है। द स्पेनिश अगर लिख दिया जाएगा, द रशियन लिख दिया जाएगा, तो इसका अर्थ होगा कि रूस के देश के निवासी। जैसे द हिंदी लिख दिया जाए तो द हिंदी का मतलब हो गया हिंद देश के निवासी, मीन्स कि भारत देश के निवासी। हिंदी अधिकतर भारत में ज़्यादा बोली जाती है तो इसलिए हिंद देश के निवासी हो जाएगा। मीन्स कि द स्पेनिश स्पेन के निवासी या स्पेन के लोग, द इंग्लिश इंग्लिश के लोग, मीन्स कि अंग्रेज लोग, मीन्स कि इंग्लैंड के निवासी। तो मीन्स कि लैंग्वेज का अगर लैंग्वेज के रूप में यूज़ किया गया है तो उसके पहले हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते, लेकिन अगर हम उसके साथ आर्टिकल यूज़ कर देंगे तो वो जो है जा कर के वो उस देश के निवासी के रूप में परिवर्तित हो जाएगा। नेम ऑफ स्पोर्ट्स, खेल की जो शब्दावली है उसके पहले भी हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं, जैसे cricket, football, basketball, volleyball, kabaddi, kho kho, कोई भी गेम हो उसके पहले हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं। नेक्स्ट है name of discipline, subject of studies. Means की डिसिप्लिन या सब्जेक्ट जो होता है उसके पहले भी हम आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं, जैसे the biology, the history, the computer science, the mathematics, ऐसा नहीं होता है। मीन्स कि उसके साथ आर्टिकल नहीं आता है, सिर्फ हम उसको biology, history, computer science, mathematics, geography, economics, civics, means कि उसके पहले हम आर्टिकल द का यूज़ नहीं करेंगे, उनको हम सिंगल ही लिखेंगे। तो आप समझ गए होंगे कि continent, countries, state, cities, towns, street, lake, beach, mountains, islands, language और स्पोर्ट्स, इनके पहले और साथ ही सब्जेक्ट, इसके साथ हम आर्टिकल द का यूज़ नहीं करते हैं। नेक्स्ट रूल इसी में नोट करके दिया गया है, the is widely use article in English. The जो है उसका जो यूज है वो वाइडली विस्तार रूप से, मतलब बहुत ही ज़्यादा व्यापक रूप से अंग्रेजी में उसका यूज किया जाता है। Except for the list mentioned above and proper nouns, the is use before almost all the nouns which mean something definite particular. The above list has some opposite factors also. Those factors are explained in the following list.
द जो है वो जो ऊपर लिस्ट दी गई है, मेंशन कर दी गई है, उसके साथ हम Article the का यूज़ तो नहीं करते, लेकिन कुछ ऐसे हैं उसके साथ हम द का यूज़ करते हैं, वो हम दे यहाँ पर दिखा रहा है। जैसे name of ocean, ocean gulf, ocean मतलब महासागर, गल्फ खाड़ी, सीज समुद्र, रिवर्स नदी, इन सब के पहले हम Article का यूज करते हैं। जैसे द पैसिफिक ओशियन, प्रशांत महासागर, इसके पहले द का यूज़ किया जाएगा। अटलांटिक महासागर मीन्स उसके पहले भी हम द का यूज़ करेंगे। मीन्स कि जो नाम होंगे वो ओशियन हो या गल्फ हो या सीज हो, मतलब समुद्र हो या रिवर हो, नदियाँ हो, तो उसके पहले हम Article का यूज़ करेंगे। जैसे द गंगा रिवर का नाम हुआ, द नील ये भी एक नदी है, विश्व की सबसे लंबी नदी। Names of countries with United States are islands. अभी लास्ट में आपको बताया गया कि आइलैंड या फिर कंट्री के नाम के पहले हम द का यूज़ नहीं करते, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनके साथ हम यूज़ करते हैं। जैसे एक स्टेट की बात की जाए, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में यूएसए लिखते हैं, इसके पहले हम Article the का यूज़ करते हैं। यूनाइटेड किंगडम, जिसे हम यूके लिखते हैं, या फिर मीन्स कि इसके साथ भी हम Article the का यूज करेंगे। द यूएई, संयुक्त अरब अमीरात जिसे बोलते हैं हम, उसके पहले भी हम Article the का यूज करेंगे। द फिलीपींस, उसके पहले भी हम Article the का यूज कर रहे हैं। मीन्स कि कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जिनके नाम के पहले हम द का यूज करते हैं। नेम्स ऑफ ग्रेट लेक्स, जो महान जो झीलें हैं उनके पहले भी हम नाम के पहले हम Article the का यूज करते हैं। जैसे the Great Lakes, the African Great Lakes, means कि जो महान बहुत ही ज़्यादा व्यापक तौर पे हैं, उसके साथ भी हम Article the का यूज करते हैं। Name of mountains ranges, mountain की जो पहाड़ियाँ मीन्स की जो उनकी रेंजेस हैं, पर्वत श्रृंखलाएं जो हैं, पर्वत श्रृंखला जिसे कहते हैं, उसके पहले हम Article the का यूज करते हैं। जैसे बात की जाए द हिमालय, मीन्स कि हिमालय जो है ये पर्वत की श्रेणी श्रृंखला, श्रृंखला होती है। मीन्स कि अगर हिमालय में बात की जाए तो हिमालय में पर्वत हैं, माउंटेन, कंचनजंघा, है ना, इस तरीके से न जाने कितने पर्वत हैं वहाँ पर। तो वो पर्वत जो माउंटेन हुए, लेकिन यहाँ पर बात की जा रही है माउंटेन रेंजेस की, मीन्स की पर्वत श्रृंखला की, पर्वतमाला की, तो वहाँ पर हम Article the का यूज करेंगे। द अल्पस, द एंडीज, ये सब पर्वत की श्रृंखलाएं हैं, ये पर्वत नहीं है, पर्वत की श्रृंखलाएं, ये बात हमेशा ध्यान रखना। सिर्फ अगर बात पर्वत की जाए, मीन्स की माउंटेन की की जाए तो उसके साथ हम Article द का यूज नहीं करते, लेकिन अगर पर्वत श्रृंखला की बात की जाए तो उसके साथ हम Article द का यूज करते हैं। Name of a group of island, अभी लास्ट में आपको बताया गया था कि आइलैंड के नाम के पहले भी हम द का यूज़ नहीं करते, लेकिन अगर उसके ग्रुप की बात कर दी जाए, जैसे द वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज जो है एक तो कंट्री है, ये एक द्वीप समूह है। अंडमान निकोबार आपको मालूम है अपने देश का ही है, इसके पहले भी हम Article द का यूज़ करेंगे क्योंकि ये आइलैंड ना होकर के ये पूरा एक ग्रुप होते हैं, इसलिए इसके साथ Article द का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं rule number six, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। वी यूज द मीन्स कि Article जो है द जो है उसको हम यूज करते हैं before nationality expressing word, means कि राष्ट्रीयता की जो जहाँ पर भावना आती है वहाँ पर हम उसके साथ Article द का यूज करते हैं। जैसे the Asians, the Indians, the Chinese, the Dutch, the Dutch के निवासी, चाइना के निवासी या चाइना के लोग, इंडियंस भारत के लोग, एशियंस एशिया के लोग, मीन्स कि यहाँ पर नेशनैलिटी को व्यक्त कर रहा है, तो यहाँ पर हम Article द का यूज़ करते हैं। एक और यहाँ कंडीशन दे दी गई है आपको नोट करके कि if a nationality expressing word are used in singular countable noun, count singular countable case में जब उसको हम काउंट कर सकें, जैसे अगर कोई इंसान है, आप अगर किसी दूसरे देश में चले जाओगे तो आपको द इंडियन नहीं कहा जाएगा, एन इंडियन कहा जाएगा कि एक भारतीय हमारे देश में आया है, राइट ना। कोई अगर चाइना का अपने देश में आ गया तो आप क्या कहोगे, एक चाइना का इंसान जो है हमारे कंट्री में आया है, तो जब वो सिंगुलर नाउन बन जाएगा तो उसके साथ हम Article ए या एन का यूज़ करेंगे। वो आपके वावेल या फिर वावेल साउंड के आधार पे या कॉन्सोनेंट साउंड के आधार पे डिपेंड करता है। जैसे इंडियन आई से स्टार्ट होता है, वावेल से स्टार्ट होता है, उसके साथ हम एन का यूज़ करेंगे। चाइनीज, चाइनीज का जो स्टार्टिंग हो रही है सी से हो रही, कॉन्सोनेंट से हो रही है, इसलिए इसके साथ हमने ए का यूज़ किया है, ये ध्यान रखना। जब बात पूरे नेशनैलिटी की जाए, पूरे राष्ट्रीयता की की जाए तो उसके साथ Article द, लेकिन जब सिंगुलर की बात कर ली जाए तो उसके साथ हम Article इंडेफिनिट यूज करेंगे जो कि ए और एन होता है। नेक्स्ट देखते हैं, the is used before the names of direction. The का जो प्रयोग होता है डायरेक्शन के पहले होता है, मीन्स की दिशाओं के नाम के पहले होता है। जैसे the east, the west, the north, the south, means की जितनी भी दिशाएँ हैं उसके नाम के पहले हम Article द का यूज करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं rule number eight, the is used before the names of political parties. राजनीतिक जो पार्टियाँ हैं उनके नाम के पहले हम द का यूज करते हैं। जैसे the Bharatiya Janata Party, Communist Party, the Samta Party, right ना। ये सारी की सारी जो पार्टीज हैं, तृणमूल पार्टी जो है, कोई भी पार्टी हो, उसके नाम के पहले हम Article द का यूज करते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं, the is used before the name of historical event. Historical event कोई हुआ हो, ऐतिहासिक कोई घटना घटी हो, उसके साथ भी हम Article the का यूज करते हैं। जैसे द बैटल ऑफ पानीपत, पानीपत का युद्ध, इसके साथ Article the आया है, ये हिस्टोरिकल इवेंट है, इसलिए इसके साथ Article the का यूज किया गया है। नेक्स्ट है the is used before the name of historical period. Historical period means कि ऐतिहासिक काल के पहले हम Article the का यूज करते हैं। जैसे द रेस्टोरेशन पीरियड, अंग्रेजी का एक पीरियड है, द एलिजाबेथन एज मीन्स इसके पहले हम Article का यूज करेंगे। The is used before the name of historical building. अभी आपको डेफिनेशन में बताया गया था स्टार्टिंग में ही, Definite Article के दूसरा एग्जाम्पल था, वहाँ भी वही सेम है द ताजमहल, और यहाँ भी मीन्स की हिस्टोरिकल जो बिल्डिंग होती है उसके नाम के पहले हम Article the का यूज करेंगे। The Qutub Minar, the Taj Mahal, the Dasgoha, the Red Fort, इसी से कोई भी जो भी हिस्टोरिकल बिल्डिंग होगा, ऐतिहासिक जो इमारतें हैं, उसके पहले हम द का यूज करते हैं। नेक्स्ट रूल देखते हैं, the is used before the name of historical empire. ऐतिहासिक एम्पायर जो है, मीन्स की जो साम्राज्य है, इतिहास की दृष्टि जो साम्राज्य देखे जाएँ तो उसके नाम के पहले भी हम Article the का प्रयोग करेंगे। जैसे बात की जाए मुगल साम्राज्य, कुषाण साम्राज्य या और कोई जो भी है, मीन्स कि अगर हिस्टोरिकल एम्पायर होगा तो उसके नाम के पहले हम द का यूज करेंगे। मीन्स कि जैसे मुगल साम्राज्य है, मुगल एम्पायर है, तो उसके नाम के पहले द आएगा, अर्थात कि द मुगल एम्पायर। ध्यान देना, दो वर्ड होता है, एक एम्पायर होता है, एक अंपायर होता है। अंपायर जो होता है क्रिकेट ग्राउंड का रेफरी होता है और एम्पायर मतलब साम्राज्य होता है। रूल नंबर थर्टीन देखते हैं, we use the in the structure of date of months name. यदि कोई ऐसा स्ट्रक्चर दिया गया हो, डेट हो, फिर ऑफ हो, उसके साथ में मंथ का नाम हो, तो उसके साथ भी हम Article the का यूज करते हैं। जैसे एक फॉर्मेट दे दिया गया है, डेट दे दी गई है, फिफ्थ ऑफ का फॉर्मेट भी आ गया और मंथ का भी, तीनों फॉर्मेट मैच कर रहा है इसके साथ, और इसके लिए इसी के साथ यहाँ पर Article the का यूज किया गया है। लेकिन एक केस ऐसा, हम वहाँ पर Article का यूज नहीं करेंगे जब उसका जो स्ट्रक्चर होगा वो कुछ इस तरीके से होगा। जैसे अप्रैल ट्वेंटी थर्ड, अगर इस स्ट्रक्चर में दिया गया होगा तो उसके पहले Article the का यूज नहीं आएगा।
नेक्स्ट देखते हैं, if a person is denoted by any title और post we should use the before that title और पोस्ट। यदि किसी भी व्यक्ति को उसके टाइटल या पोस्ट से उसको डिनोट किया गया है तो उसके साथ भी हम आर्टिकल द का यूज करते हैं। जैसे द होम मिनिस्टर, द प्राइम मिनिस्टर, दोबारा गया यहाँ पर प्रिंट हो गया है। द होम मिनिस्टर एक पोस्ट है, मीन्स कि जैसे कि कोई भी देख लीजिए, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी हैं, तो मोदी जी एक तो नाम है, एक पर्सन है, और इनको डिनोट किया गया किस पद से, किस पोस्ट से, प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट से। तो जब इनको डिनोट कर दिया गया किसी पोस्ट के साथ तो उसको हम आर्टिकल द से फॉलो करवाते हैं, मीन्स उसकी सॉरी प्रोसीड करवाते हैं, उसके साथ आर्टिकल द आता है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। The is used before the name of some states and countries. The का प्रयोग जो है कुछ स्टेट और कंट्रीज के साथ भी करते हैं। जैसे अभी आपने लास्ट टाइम में पढ़ा है इसको, the Sudan, the United States, the Netherlands, the UK, ये कंट्रीज और स्टेट्स हैं, इसके पहले हम द का यूज करते हैं। लेकिन इसी का एक नोट है इसी रूल का, if the name of any countries start with kingdom, republic, federation, we must use the before the name of that country. यदि किसी कंट्री का जो नाम स्टार्ट होता है वो किंगडम से हो, रिपब्लिक से हो, फेडरेशन से हो, तो उसके पहले हम आर्टिकल द का यूज करते हैं। जैसे kingdom of Macedon, Macedon country है और इसका जो स्टार्टिंग हुआ है किंगडम से हुई है, तो उसके पहले हम आर्टिकल द का यूज़ करेंगे। साउथ अफ्रीका, उस कंट्री का जो नाम जो स्टार्टिंग यहाँ किया जा रहा है रिपब्लिक के साथ किया जा रहा है, republic of South Africa. Means कि अगर किंगडम, रिपब्लिक, फेडरेशन, अगर किसी देश के नाम के पहले ये वर्ड आ रहे हैं तो उसके साथ हम आर्टिकल द का यूज़ करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आर्टिकल के दोनों पार्ट आपको समझ आ गए होंगे। लास्ट वीडियो को एक बार फिर से देखिएगा और इस वीडियो को भी, दोनों को कंबाइन करके जब आप देखेंगे तो दोनों का डिफरेंस आपको समझ में आएगा। तो चैनल में आप बने रहिएगा, कहीं मत जाइएगा, हम इस तरीके की वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे और आप हमारा सपोर्ट करते रहिएगा। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.